तो भाई ये तीन घंटे की मूवी देख के यहाँ पे बस एक ही डायलॉग याद आ रहा है कि ट्रेलर ऐसा बनाओ कि ये लोग मूवी की स्टोरी ही नहीं गेस कर पाए कि आखिरकार मूवी में क्या होने वाला है। और ये ही है Kalki two eight nine eight A D. यानी दोस्तों यहाँ पे हम लोग को काफ़ी बड़े बड़े ट्रेलर देखने को मिले और शायद मूवी रिलीज से एक हफ्ते पहले भी एक मेन ट्रेलर आया था। लेकिन इस सब के बावजूद जितनी भी थ्योरी आप लोग लगा लीजिए, यहाँ पे मूवी की एकदम ट्विस्टेड टर्न एंडिंग होती है जो कि ऑडियंस को हैरान करके रख देती है। हालांकि मैं कोई स्पॉइलर नहीं देना चाहता, लेकिन हाँ जितना लोग सोच के गए थे उससे कई गुना ज़्यादा मूवी खरी उतरी ऑडियंस की एक्सपेक्टेशन पे। यानी ये जो तीन घंटे एक मिनट की मूवी है उसका हर एक मिनट काफ़ी ज़्यादा कीमती है और ऑडियंस को बेहद पसंद आ रहा है। बात करें भाई यहाँ पे प्रभास के कैरेक्टर की, तो यहाँ पे इसके कैरेक्टर को आप लोग ने पहले ही एनिमेटेड वर्जन में देख लिया होगा भैरवा और बुज्जी में। और मैं आपको बताना चाहता हूँ ये जो मूवी अभी ख़त्म हुई है इसके कुछ टाइम बाद हम लोग को उसके बाकी दो एपिसोड भी देखने को मिलेंगे जो कि और ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। यानी कि Kalki की एंडिंग के बाद ये जो मूवी की एंडिंग है इसके बाद की कहानी क्या हुई वो हम लोग को उस एनिमेटेड एपिसोड में देखने को मिलेगा, तो आप लोग मिस मत कीजिएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं अमिताभ बच्चन सर के कैरेक्टर की। और भाई इनके कैरेक्टर का पावरफुल वर्जन तो हम लोग स्टार्टिंग में ही देख लेते हैं जब इनका पहला लुक अश्वत्थामा का रिलीज़ किया गया था। लेकिन मूवी में जिस तरीके से दमदार यहाँ पे इनकी डायलॉग है, उनके जो एक्शन है वो सब दिखाए गए हैं, वो सब सोचने में मजबूर करता है कि भाई इनकी तो एक सेपरेट फिल्म बननी चाहिए अलग से, अगर चाहे तो। हालांकि वैसी पॉसिबिलिटी नहीं बनती है, लेकिन जो चिरंजीवी में से एक ये चिरंजीवी दिखाए गए हैं इनकी पावर्स लेवल काफ़ी ज़्यादा है। और अगर आप लोग महाभारत का सीक्वेंस इस मूवी में देखे होंगे, स्पॉइलर अलर्ट, यहाँ पे मैं कुछ नहीं बोलने वाला हूँ, वहाँ पे आप लोग को लगा होगा कि काश हम लोग को थोड़े और सीन्स दिखाए जाते, क्योंकि जैसे महाभारत का वो शॉट हम लोग को देखने को मिला ऑडियंस उस पास्ट में जाके खो गई और ऑडियंस टाइम मशीन से टाइम ट्रेवल करके कुछ समय के लिए वहीं पे ठहरना चाहती थी और बाकी सीन्स को देखना चाहती थी। लेकिन मूवी फिर से फास्ट फॉरवर्ड हो गई आगे, यानी कि जो कलयुग के समय का अंत है वो सब दिखाने में। और मूवी के जो आखिरी के आधे घंटे हैं वो भाई गूज बम्स वाले हैं लिटरली। भाई यहाँ पे ये जो चीज़ें हैं ये पहले कभी नहीं हुई थी इंडियन सिनेमा में, जो कि अब दिखाया जा रहा है। और अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे अगर ये एक नए सिनेमैटिक यूनिवर्स की शुरुआत है तो कल की ये जो मूवी आई है वो इस सिनेमैटिक यूनिवर्स की नींव है। ये नींव इतनी मजबूत और इतनी गहरी होगी किसी ने नहीं सोचा था। अब यहाँ पे इसकी आगे की जितनी पार्ट आएगी वो ऑडियंस के लिए एक सरप्राइज़ और एक बहुत बड़ी ट्रीट से कम नहीं होगा। लेकिन दोस्तों हम लोग बात करें यहाँ पे बैकग्राउंड की, म्यूज़िक की जो कि दिखाया जा रहा है, तो हर एक कैरेक्टर जो कि मूवी में हम लोग को इंट्रोड्यूस होता हुआ दिखाया जा रहा है उसका बैकग्राउंड स्कोर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ पे डायरेक्टर्स ने, मेकर्स ने ध्यान रखा है कि हर एक कैरेक्टर की अपनी खुद की लाइमलाइट आ जाए। यानी दोस्तों हम लोग ये नहीं कह सकते कि सिर्फ एक ही कैरेक्टर पे ध्यान दिया जा रहा है, हर एक कैरेक्टर को अच्छी तरह निखार के दिखाया गया है। और टुगेदर दोस्तों मूवी काफ़ी बढ़िया है और वन टाइम से ज़्यादा वॉच की है। अगर आप लोग ने मूवी देखी है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये मूवी कैसी।